प्रिय शिक्षार्थियों, नमस्कार। स्वागत है आपका आज के अंक में व्यवसाय अध्ययन नियुक्तिकरण भाग तीन में। आप जानते हैं कि अभी तक हमने क्या पढ़ा, जैसे कि नियुक्तिकरण की अवधारणा, उसकी आवश्यकता, उसका महत्व, मानव संसाधन प्रबंध प्रक्रिया में नियुक्तिकरण का रोल एंड नियुक्तिकरण की प्रक्रिया, भर्ती, उसके स्रोत, उसके लाभ एवं हानि। नियुक्तिकरण के विषय में आज हम पढ़ेंगे चयन का अर्थ क्या है, चयन प्रक्रिया क्या है और उसमें निहित चरणों का उल्लेख करेंगे, प्रशिक्षण एवं विकास, प्रशिक्षण के लाभ, संगठन एवं कर्मचारियों को दोनों को ही क्या-क्या लाभ होते हैं वो पढ़ेंगे, प्रशिक्षण एवं विकास में क्या अंतर है एवं प्रशिक्षण विधियाँ। तो चलिए जान लेते हैं कि चयन का अर्थ क्या है। चयन का अर्थ रिक्त पदों को भरने के लिए सबसे उपयुक्त और होनहार उम्मीदवारों की खोज करने की प्रक्रिया से है। चयन प्रक्रिया में कई उम्मीदवारों को निकाल दिया जाता है क्योंकि हमें सबसे उपयुक्त उम्मीदवार का चयन करना होता है, क्योंकि इसमें उम्मीदवारों को निकालने का कार्य सम्मिलित होता है। इसी वजह से इसको हम एक नकारात्मक प्रक्रिया के रूप में भी जानते हैं। नकारात्मक इसीलिए कि हम जिस प्रकार भर्ती में लोगों को आमंत्रित करते थे तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अप्लाई करने के लिए प्रेरित करते थे, परंतु चयन इसके विपरीत है। इसमें हम जिसमें जो कमी दिखाई दे उसको निकाल करके दोषों पर ध्यान देते हैं कि जिसमें जो दोष है उसे छोड़ दिया जाए और जो गुण है उसके आधार पर चयन किया जाए। चयन प्रक्रिया एक बहुत ही सोची समझी गई सिलसिलेवार तरीके से निभाई जाने वाली प्रक्रिया है, क्योंकि यदि उम्मीदवारों का चयन सही प्रकार नहीं होगा तो संगठन के उद्देश्यों की पूर्ति भी नहीं हो पाएगी। इसीलिए संगठन के उद्देश्यों की प्राप्ति बेहतर तरीके से हो सके, इसलिए चयन का जो कार्य है वो हमें बेहतर तरीके से करना होगा। चयन प्रक्रिया में पहला चरण है प्रारंभिक जांच, दूसरा चयन परीक्षाएं, तीसरा है रोजगार साक्षात्कार, चौथा है संदर्भ और पृष्ठभूमि की जांच, फिर है चयन का निर्णय एवं मेडिकल परीक्षण, नौकरी का प्रस्ताव और अंत में आता है कर्मचारी अनुबंध। इसे अंग्रेजी में भी हमने लिखा है preliminary selection test, employment interviews, reference and background checks, selection decision, medical examination, job offer, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एम्प्लॉयमेंट। और इसमें हमने एक एक शब्द को, एक एक लेटर को लाल रंग से जो है अंकित किया है ताकि इसे याद करने में भी हमें आसानी हो, जिसको हम पीटर दे मॉक के नाम से भी याद रख सकते हैं, क्योंकि किसी भी प्रक्रिया में चरणों का ऊपर नीचे होना उसकी प्रक्रिया को पूरी तरह से ख़राब कर सकता है। इसलिए इन्हें सिलसिलेवार याद रखने के लिए इस लर्निंग टेक्निक का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब आते हैं चयन प्रक्रिया में निहित चरणों की डिटेल में। सबसे पहला है प्रारंभिक जांच। जब आवेदन प्राप्त हो जाते हैं तब क्या होता है कि एक कमेटी बिठा दी जाती है संस्था के द्वारा, वो स्क्रीनिंग कमेटी कहलाती है और इसमें आवेदकों की शैक्षिक योग्यता आदि की ठीक से जांच की जाती है। रोजगार परीक्षण के लिए बुलाए जाने वाले उम्मीदवारों की एक सूची बनाई जाती है और अनुपयुक्त उम्मीदवारों को पूरी तरह से अस्वीकार कर दिया जाता है। प्रारंभिक जांच में दी गई जानकारी के अनुरूप आवेदक ने उसकी योग्यता वगैरह ठीक है, उसी की ठीक तरीके से जांच की जाती है। उदाहरण के तौर पर यदि एक व्यक्ति की एमकॉम की क्वालिफिकेशन मांगी गई है या चार्टर्ड अकाउंटेंट की जो शैक्षिक योग्यता की मांग की गई है, तो उसकी जो एप्लीकेशन आई है उसमें हम देखेंगे कि उसने एमकॉम किया है या फिर सीए किया है या नहीं। यदि उसकी शैक्षिक योग्यता में वह शैक्षिक योग्यता जो हमने कही है और वो नहीं पाई जाती है तो हम उसे अनुपयुक्त उम्मीदवार मान लेते हैं और अस्वीकार कर देते हैं। तो जैसा कि आपको बताया था कि यह एक नकारात्मक प्रक्रिया है, तो यहाँ दोषों पर ध्यान देकर के जो अनुपयुक्त उम्मीदवार हैं उनकी छंटनी कर दी गई और उपयुक्त उम्मीदवारों को छांट करके अगले स्टेप की तरफ, अगले चरण की तरफ बढ़ा दिया गया। तो जानते हैं अगला चरण क्या है, वो है रोजगार परीक्षाएं। एक रोजगार परीक्षा ही एक ऐसा यंत्र है जो व्यक्तियों की कुछ विशेषताओं को जानने का प्रयास करता है। कर्मचारियों के चयन के लिए उपयोग की जाने वाली महत्वपूर्ण परीक्षाएं जो हैं वो कौन-कौन सी हैं, आइए जान लेते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि महत्वपूर्ण जो परीक्षाएं हैं, सबसे पहले इंटेलिजेंस टेस्ट या बुद्धि परीक्षाएं होती हैं। यह एक ऐसी परीक्षा होती है जो व्यक्ति के बुद्धि लब्धि स्तर को मापने के लिए उपयोग की जाती है। जैसे कि यदि हम शिक्षक परीक्षा की बात करें तो हम देखेंगे कि एक व्यक्ति विशेष का शिक्षक होने के लिए मापदंड है या नहीं।
इसी तरह से दूसरी परीक्षा है कौशल परीक्षा। कौशल का मतलब होता है स्किल, अर्थात किसी भी एक पर्टिकुलर काम को करने के लिए एक कौशल की आवश्यकता होती है, जैसे कि लैब टेक्नीशियंस होते हैं, कंप्यूटर इंजीनियर है या चार्टर्ड अकाउंटेंट की परीक्षा है। तो इसमें कुशलता को नापा जाता है, मापा जाता है कि क्या वह व्यक्ति विशेष क्वालिफिकेशन के साथ-साथ वह स्किल भी, वह कौशल भी अपने अंदर रखता है या नहीं। तीसरी परीक्षा हो सकती है व्यक्तित्व परीक्षा। व्यक्तित्व परीक्षा एक व्यक्ति के संपूर्ण व्यक्तित्व का आकलन करती है, जैसे कि पब्लिक डीलिंग अधिकारी परीक्षा। तो जिस व्यक्ति को फ्रंट डेस्क पर बैठना है उसे बोलने का ढंग, वॉइस मॉड्यूलेशन, एक अच्छी सी अपीयरेंस जो है उसके अंदर होनी चाहिए। तो व्यक्तित्व परीक्षा जो भी पोस्ट होती है उसके हिसाब से देखा जाता है कि उस व्यक्ति के अंदर वह व्यक्तित्व है या नहीं। यह जो अलग-अलग पोस्ट हैं उसके हिसाब से जो इसकी रिक्वायरमेंट है वो हो सकती है। चौथी परीक्षा इसी में है व्यापार परीक्षाएँ। व्यापार परीक्षाएँ जो हैं एक व्यक्ति के अंदर मौजूद कुशलताओं को या फिर पेशेवर ज्ञान को या उसकी निपुणता को मापती हैं। उदाहरण के लिए कंप्यूटर ऑपरेटर परीक्षा। तो इसमें कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए कंप्यूटर की योग्यता के साथ-साथ उसकी जानकारी, उसकी काम करने की जो कुशलता है उसको मापा जाता है। फिर हम बात करेंगे अभिरुचि परीक्षा की। अभिरुचि इंटरेस्ट पे अपने अंदर से रुचि या रुझान की जो परीक्षा है वो इसमें ली जाती है। इन परीक्षाओं से यह जानने का प्रयास किया जाता है कि एक व्यक्ति की रुचि या रुझान किस कार्य की ओर है। आपने सुना भी होगा कि जब किसी भी फील्ड में एक व्यक्ति अप्लाई करता है तो अभिरुचि परीक्षा उसकी बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा होती है, क्योंकि यदि उसका खुद का इंटरेस्ट या खुद की रुचि उस कार्य में नहीं होगी तो वो उस कार्य को बेहतर तरीके से नहीं कर पाएगा। जबकि यदि व्यक्ति की रुचि या रुझान उसी कार्य में होगा तो वह अपने कार्य के प्रति ड्यूटीफुल रहेगा, कार्य के प्रति कर्तव्यनिष्ठ रहेगा और उसे कार्य को करते हुए मज़ा भी आएगा, वो उसे आनंदित तरीके से कार्य को कर सकता है। जैसे कि इंटीरियर डेकोरेटर टेस्ट, जिस व्यक्ति का इंटीरियर डेकोरेशन में इंटरेस्ट ही नहीं है वो हो सकता है कि उस कार्य को बेहतर तरीके से ना कर पाए, परंतु उसका खुद का इंटरेस्ट यदि इसी फील्ड में होगा तो वो इस कार्य को बेहतर रूप दे सकता है। यह बात ध्यान देने योग्य है कि जो कौशल परीक्षाएँ होती हैं वो नए कौशल सीखने की संभावित कुशलता को मापती हैं, जबकि जो व्यापार परीक्षाएँ होती हैं वो एक व्यक्ति के अंदर मौजूद कुशलताओं को मापती हैं। तो विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं को हम ध्यान में रख सकते हैं और इनका व्यवहारिक उपयोग जानकर हम अपने अंदर इन गुणों को ला सकते हैं और इनके आधार पर हम जिस भी फील्ड में जाना चाहें उसके अनुसार हम अपनी तैयारी रख सकते हैं ताकि हम विभिन्न परीक्षाओं में पास हो सकें। तीसरा जो चरण है चयन प्रक्रिया का, वो है रोजगार साक्षात्कार। रोजगार साक्षात्कार साक्षात्कार देखिए औपचारिक होते हैं। विस्तृत रूप से बातचीत करके यह जानने का प्रयास किया जाता है, यह मूल्यांकन किया जाता है कि आवेदक जो है वो पद के लिए उपयुक्त है या नहीं। साक्षात्कार करने वाले की भूमिका सूचना प्राप्त करने की होती है, जबकि जो साक्षात्कार दे रहा है उसकी भूमिका सूचना देने के लिए होती है। तो आपने देखा भी होगा कि जब किसी भी साक्षात्कार की बात हो तो प्रश्न पूछे जाते हैं और यदि आप एप्लीकेंट हैं, आप आवेदक हैं, तो आपसे प्रश्न के उत्तर की उम्मीद की जाती है। अगला चरण है संदर्भ और पृष्ठभूमि जांच। अंतिम चयन से पहले भावी नियोक्ता आवेदक द्वारा उपलब्ध कराए गए तथ्यों की जांच करता है। वह उम्मीदवार की पारिवारिक पृष्ठभूमि क्या है, पिछला रोजगार उसका किस प्रकार का था, उसने शिक्षा कहाँ से प्राप्त की है, उसका पुलिस रिकॉर्ड आदि क्या है, इसकी गहन जांच की जाती है। क्योंकि यह जानना ज़रूरी होता है कि जिस आवेदक ने जो जानकारी दी है वो सही भी है या नहीं। जब आप भी किसी नौकरी के लिए आवेदन करेंगे और आपका चयन होगा तो आपके संदर्भ और पृष्ठभूमि की जांच जो है आप पाएंगे कि ज़रूर की जाती है। यदि किसी के द्वारा पुलिस रिकॉर्ड इत्यादि में त्रुटि पाई जाती है तो आवेदक का चयन नहीं किया जाता। आपने यह भी महसूस किया होगा कि जब आप विभिन्न परीक्षाएं देते हैं और परीक्षाओं में यदि किसी को नकल चलाते हुए पकड़ लिया जाए तो उसका रिकॉर्ड जो है वो ख़राब हो जाता है, क्योंकि आगे नौकरी पाने के लिए सभी को विदित है कि उसकी पृष्ठभूमि, उसकी शिक्षा, उसका पुलिस रिकॉर्ड आदि चेक किया जाएगा और उसके गलत पाए जाने पर हम नौकरी के लिए एक एलिजिबिलिटी भी नहीं रहते हैं, हमारी एलिजिबिलिटी भी ख़त्म हो जाती है। इसीलिए हमें अपने आप को मॉरली भी ठीक रखना होता है। अगला जो चरण है नियुक्ति चयन प्रक्रिया का, वो है चयन निर्णय। जो उम्मीदवार रोजगार परीक्षा भी पास कर लेता है, उसकी साक्षात्कार भी अच्छा जाता है और संदर्भ जांच जब की गई उसमें भी वह उत्तीर्ण हो जाता है, तब ऐसे सभी आवेदकों की एक ऐसी सूची तैयार की जाती है और सभी चयनित उम्मीदवारों को मेरिट के क्रम में सूचीबद्ध किया जाता है।
हर स्तर पर मार्क्स दिए जाते हैं और उनको जोड़ करके जिसके सबसे अधिक नंबर प्राप्त होते हैं उनको पहला स्थान, जबकि डिक्रीजिंग ऑर्डर में घटते हुए क्रम में मेरिट लिस्ट का जो बना, सूचीबद्ध करना सुनिश्चित होता है। अगला चरण है मेडिकल जांच या फिर शारीरिक जांच। चयन निर्णय के बाद और नौकरी प्रस्ताव से पहले उम्मीदवार को एक मेडिकल फिटनेस टेस्ट से भी गुजरना पड़ता है। मेडिकल परीक्षा में सही पाए जाने पर उस उम्मीदवार को नौकरी का प्रस्ताव दिया जाता है। अलग-अलग नौकरियों में मेडिकल जांच की अलग-अलग महत्ता होती है। उदाहरण के लिए जब आप किसी फोर्स में जाते हैं, मिलिट्री में जाते हैं, एयर फोर्स वगैरह में जाते हैं, तो वहाँ पर मेडिकल जांच या शारीरिक जांच बहुत ही महत्वपूर्ण होती है और जो उनके क्राइटेरियाज बनाए जाते हैं वो अलग-अलग नौकरी के हिसाब से बनाए जाते हैं। तो जितनी भी डिफेंस की या फोर्सेस की, पुलिस फोर्स इत्यादि की जो नौकरियाँ होती हैं, वहाँ पर शारीरिक जांच का विशेष महत्व है तथा अन्य नौकरियों में भी उस उम्मीदवार का फिट पाया जाना ज़रूरी होता है। अगला जो चरण है वो है पद प्रस्ताव, अर्थात कि जिन व्यक्तियों ने, जिन उम्मीदवारों ने पहले छह चरणों को बिल्कुल सही तरीके से पास कर लिया है वो ही इस चरण में आएंगे। नौकरी का प्रस्ताव नियुक्ति पत्र के माध्यम से संस्था उम्मीदवारों तक पहुंचाती है। नियुक्ति पत्र उन उम्मीदवारों को जारी किया जाता है जिन्होंने चयन प्रक्रिया की सभी बाधाओं को पार कर लिया है। इस तरह के पत्र में सामान्यतः एक तिथि होती है जिस तिथि तक नियुक्त व्यक्ति को ड्यूटी पर रिपोर्ट करना होता है। आपने महसूस भी किया होगा कि आपके आसपास यदि किसी को नियुक्ति पत्र मिले, ऑफर लेटर मिलती है, तो व्यक्ति को एक डेट दी जाती है कि इस डेट पर आकर के आप ज्वाइन कर लीजिए। यदि वह व्यक्ति उस तिथि तक नहीं पहुंचता है तो ये मान लिया जाता है कि वह व्यक्ति विशेष नौकरी करने का इच्छुक नहीं है। यदि वह व्यक्ति नौकरी करना चाहता है और दी गई तिथि पर रिपोर्ट करता है, तब उसे अगले चरण की ओर ले जाया जाता है, जिसे रोजगार का अनुबंध कहते हैं।
नौकरी का प्रस्ताव मिलने के बाद उम्मीदवार को अपनी स्वीकृति भी देनी होती है। ऐसा नहीं है कि संस्था ने ऑफ़र की, एम्प्लॉय ने मान ली और बात हो गई। उसको रिटर्न में, लिखित रूप में एक स्वीकृति देनी होती है। जब वह स्वीकृति प्राप्त हो जाती है तो नियोक्ता और कर्मचारी दोनों मिलकर एक अनुबंध पर, एक एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर करते हैं तथा रोजगार के नियम और शर्तें, उसका वेतनमान क्या रहेगा, अवकाश के नियम क्या होंगे, कितने घंटे कार्य किया जाएगा, रोजगार की समाप्ति यदि करनी हो तो उसकी विधि क्या होगी, ये सभी कार्य इनको लिखित रूप में रोजगार अनुबंध में किया जाता है तथा वो भविष्य में कोई भी जो मनमुटाव की स्थिति पैदा ना हो, इसके लिए इस अनुबंध का किया जाना आवश्यक है। तो आपने देखा कि जो चयन की प्रक्रिया है उसमें निहित ये आठ चरण हैं और इन आठों चरणों को बखूबी निभाने के बाद ही एक व्यक्ति को नौकरी दी जाती है, संस्था में उसका चयन किया जाता है तथा वह व्यक्ति उस व्यक्ति से बहुत ही बेहतर कार्य को करने की जो उम्मीद है वो संस्था करती है। तो हमने पहले पढ़ा भी था कि चयनित व्यक्ति जब बाहर से आता है तो वह कितना महत्वपूर्ण है, वो एक पूरे वातावरण को बदलने का दमखम भी रखता है। तो इस प्रकार हमने जाना कि चयन प्रक्रिया में निहित कौन-कौन से चरण हैं। मिलते हैं आपसे अगले अंक में, जिसमें हम जानेंगे इस विषय से और बेहतर जानकारी। धन्यवाद।